अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नहीं हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा दोस्तों फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में दोस्तों सबसे पहली पहली खबर दोस्तों जो आ रही है वो फीफा वर्ल्ड कप को लेकर आ रही है। साथियों, जैसा कि आपको पता है कि वहाँ पे नवंबर के लास्ट महीने तक वहाँ पे फीफा फीफा अरब कप जो होने वाला है 2021 का वो होने वाला है, जिसकी वजह से नए नए वहाँ पे कानून बनाए गए हैं, क्रंची रोड को बंद किया गया है। तो दोस्तों उसकी टिकट की जो बिक्री है वो बिल्कुल स्टार्ट हो चुकी है। तो यदि आप टिकट वगैरह जो लेना चाहते हो तो आप टिकट आप ले सकते हैं। दोस्तों मैं वेबसाइट का नाम बता देता हूँ, आपको कैपिटल लेटर में लिखना है गूगल पर जाके FIFA dot com slash ticket. ये दोस्तों जब वहाँ पे सर्च करो गूगल पे आप तो दोस्तों ये ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आ जाएगा। यदि आप टिकट लेना चाहते हो तो टिकट ले सकते हो। यदि आप फुली वैक्सीनेटेड हो, यदि आप कतर में ये मैच देखना चाहते हो तो टिकट वहाँ से जाकर बुकिंग जाके कर सकते हो। दोस्तों इसमें, इसमें टिकट की जो जो रेट है अलग अलग डाला गया, जहाँ पर आप बैठना चाहते हो उसके हिसाब से फर्स्ट क्लास, इकोनॉमिक क्लास, जैसा क्लास में बैठना चाहते हो वैसे आप टिकट ले सकते हो। अगली जो अपडेट साथियों आ रही दोस्तों, जैसा कि पता था दो तीन दिन पहले, दो दिन पहले वहाँ पे डायबिटीज़ डे मनाया जाता है पूरी दुनिया में। तो दोस्तों कतर यूनिवर्सिटी कॉलेज में भी डायबिटीज़ डे मनाया गया था, जिसके बाद बाद ये बताया गया है कि कतर में लगभग शुगर की शुगर पेशेंट की जो मरीजें हो मरीज हैं, अब तक वहाँ पे 10 परसेंट लोगों की वहाँ पे डायबिटीज़ के कारण वहाँ पे मौत हो चुकी है। और ये भी बताया गया कि कतर में लगभग 17 परसेंट पॉपुलेशन ऐसे हैं जो कि डायबिटीज़ के वहाँ पे पेशेंट है। तो दोस्तों लगातार जो है जो कोरोना के सॉरी जो डायबिटीज़ के केसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, लोगों को शुगर वहाँ पे किसी को भी हो जा रहा है। जो वहाँ के प्रोफेसर है डायबिटीज़ के जो हेड है डॉक्टर हसन अनवर राठौर साहब, उन्होंने ये बात बताई है। तो ये काफ़ी बताया गया कि ये काफ़ी चिंता चिंता की बात है, क्योंकि लगातार जो है वो डायबिटीज़ के पेशेंट जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। अगली जो अपडेट आ रही है साथियों वो आ रही है साथियों वहाँ के जो लोकल वेजीज जो मार्केट है वहाँ वहाँ से आ रही है। बताया गया कि म्यूनसिपैलिटी की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ म्यूनसिपैलिटी की तरफ से बताया गया अक्टूबर के महीने में वहाँ पे लगभग 1305 टन लोकल सब्जियों को वहाँ पे बेचा, वहाँ पे लोकल सब्जियों को वहाँ पे बेचा गया, जो कि अब अब तक की सब इस साल का सबसे ज़्यादा था। बताया गया कि वहाँ पे 609 टन जो था वो were sold through the premium Qatari vegetable था और छः सौ छियानवे टन तो जा जो कतर फार्म प्रोग्राम था। तो दोस्तों कुल मिला के 1300 टन से भी ज़्यादा वहाँ पे सब्जियों को वहाँ पे बेचा गया। अब साथियों बात कर लेते हैं हम लोग कोविड नाइन्टीन की ताज़ा अपडेट के बारे में, जो कि एमओपीएच की तरफ से आ रही है। बताया गया कि 24 घंटे के अंदर वहाँ पे 120 नए केसेस को रजिस्टर किया गया, 26 केस वहाँ पे ट्रैवलर है, नवासी लोग वहाँ पे 24 घंटा में रिकवर हुए। टोटल वहाँ पे दो लाख उनचालीस हज़ार चौवन लोग अब तक वहाँ पे रिकवर हो चुके हैं। बताना चाहूँगा आपको कि अब तक वहाँ पर अड़तालीस लाख नवासी हज़ार पाँच सौ तिरासी लोगों को वैक्सीन दी जा चुकी है। चौबीस घंटा में पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर लोगों को वैक्सीन दी गई और टोटल वहाँ पे जो फुली वैक्सीनेटेड के बारे में बात करें तो वहाँ पे अब तक चौरासी पॉइंट नाइन परसेंट फुल्ली वैक्सीनेटेड हैं। तो ये पूरी ताज़ा अपडेट थी कोविड नाइन्टीन की। और यदि कोई भी स्वास्थ्य को लेकर प्रॉब्लम आपको हो रहा है तो वन सिक्स ट्रिपल जीरो पर आप कॉल करके मेडिकल सहायता ले सकते हैं।
अगली जो अपडेट साथियों आ रही है वो दोस्तों आ रही है वहाँ पे ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से। वहाँ पे एक मोटर मोटरसाइकिलिस्ट यानी दोस्तों बाइक जो चलाता है उसे गिरफ्तार किया गया, अरेस्ट किया गया दोस्तों काफ़ी स्पीड गाड़ी चलाने के जुर्म में, क्योंकि इसके वजह से वहाँ पे ये दोस्तों वीडियो बना के किसी ने डाला था जो स्टंट करते हुए, जिसके बाद उसके नंबर प्लेट के जरिए से उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि वो अपने आप को भी नुकसान इससे पहुँचा सकता था और लोगों को भी नुकसान पहुँचा सकता था, इसी वजह से गिरफ्तार किया गया। अगली जो अपडेट आ रही है साथियों बताना चाहूँगा, सिंगापुर जो है यदि Quarantine Free है, यदि दोस्तों आप सिंगापुर की तरफ से अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि बिल्कुल वहाँ पे वो सभी देश के लोग वहाँ पे एंट्री कर सकते हैं यदि वो लोग वैक्सीनेटेड हैं तो। पर दोस्तों इसी को लेकर बहुत ही अच्छी खबर ये भी आ रही है कि कतर हुकूमत ने यह भी अनाउंसमेंट कर दिया गया कि छः दिसंबर से कतर को बिल्कुल Quarantine Free कर दिया जाएगा, जिसको दोस्तों सभी को आप लोगों को इंतजार था वो आ चुका है। छः दिसंबर के कतर को भी Quarantine Free कर दिया जाएगा बहुत ही जल्दी। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी, कुछ खबरें थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।